क्या आपके बच्चे की भी पहली सर्दी है? हमें कई बार ऐसा सुनने को मिलता है ना कि बच्चे की जब पहली सर्दी होती है तो ज़्यादा ध्यान रखना होता है, क्योंकि बच्चे की इम्यूनिटी कमज़ोर है, बच्चा भी बहुत छोटा है, बच्चा बहुत जल्दी बीमार पड़ सकता है। तो क्या गलतियां हमें जो है बच्चे की पहली सर्दी में नहीं करनी चाहिए ताकि बच्चा हेल्दी रहे और बच्चे को किसी तरह की परेशानी ना हो। तो आज इस वीडियो में हम यही सब बातें करने वाले हैं। ये वीडियो बहुत हेल्पफुल है तो इसको एंड तक ज़रूर देखिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज़ आपको ध्यान रखनी कि बच्चे को लेयर्स में ही आपको कपड़े पहनाने हैं सर्दियों में। जैसे सबसे नीचे जो है आपको उसको कॉटन का कुछ कपड़ा पहनाना चाहिए, क्योंकि डायरेक्ट आप वुलन कपड़े पहनाएंगे तो बच्चे को अनकंफर्टेबल फील होता है। अंदर कॉटन का कपड़ा पहनाया, फिर उसके ऊपर आप इनर पहना सकते हैं, फिर आप कोई हल्का सा हाफ स्वेटर, फिर उसके ऊपर फुल स्वेटर, ऐसे आपको लेयर्स में पहनाना है। लेयर्स में पहनाने से बच्चे को एक तो अच्छी गर्माहट भी मिलती है और साथ ही साथ जब आपको लग रहा है कि ज़्यादा गर्मी हो रही है और एक लेयर निकाल देनी चाहिए तो आप आसानी से निकाल सकते हो। अगर आप सिर्फ एक ही बहुत मोटा स्वेटर पहना देंगे तो आप उसको आसानी से उतार भी नहीं सकते क्योंकि आपने सिर्फ एक ही स्वेटर पहनाया था, और इससे जो बच्चा भी अनकंफर्टेबल फील करता है। और बच्चों को जो वुलन कपड़े आप पहना रहे हैं तो इस हिसाब से पहनाएं, जैसे जो आप मान लीजिए एक स्वेटर पहन रहे हैं ना, तो बच्चे को दो स्वेटर आप पहना सकते हैं, मतलब अपने से एक लेयर एक्स्ट्रा आपको पहनानी है। कि छोटे से बच्चे को इतने सारे कपड़े पहना देंगे, बच्चे बता भी नहीं सकते हैं कि उन्हें कितनी गर्मी लग रही है। तो इसके लिए बेस्ट होता है कि बच्चे को लेयर्स में कपड़े पहनाएं और अपने से एक लेयर एक्स्ट्रा पहनाएं। नंबर टू, बच्चों को ठंड से बचाने के लिए बच्चे का सर, बच्चे का कान, बच्चे का चेस्ट, बच्चे के पैर और हाथ, ये सब जो है अच्छे से कवर होने चाहिए। तो सर के लिए आप कैप पहना सकते हैं, इस तरह की कैप पहनाएं कि बच्चे के कान भी जो है कवर रहें। हाथों में आप मिटन पहना सकते हैं, पैरों में सॉक्स पहना सकते हैं और चेस्ट पे जो है आप अंदर कोई भी कॉटन का टी शर्ट या बनियान पहना के ऊपर से आप इनर पहना सकते हैं। तो इससे बच्चे की चेस्ट अच्छे से कवर रहती है और बच्चे को ठंड लगने के चांसेस कम होते हैं। रात को सोते समय आप बच्चे की सॉक्स जो है या तो निकाल सकते हैं या फिर हल्की कॉटन की सॉक्स जो है रात के टाइम में पहनाइए, वरना बच्चे को बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल फील होता है, क्योंकि जो ऊनी वुलन सॉक्स पहनाते हैं ना हम, तो उससे बच्चे को पैरों में स्वेटिंग भी होती है। या फिर बच्चा अगर बहुत छोटा है, मान लीजिए तीन महीने का है, आसपास है, तीन महीने से छोटा है, तो बच्चे के जो स्लीपिंग बैग आते हैं ना उसमें बच्चे को आप सुला सकते हैं, तो उसमें भी बच्चे के पैर अच्छे से कवर रहते हैं। तो देखिए सर्दियों में बच्चों को अक्सर सर्दी खांसी जुकाम हो जाता है और हम पेरेंट्स बहुत परेशान हो जाते हैं। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं कि क्या कर सकते हैं बच्चे के घर में जो होम रेमेडीज है क्या क्या कर सकते हैं, तो उसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है कि ज़ीरो मंथ से लेकर टू ईयर्स तक के बेबी के लिए आप क्या क्या चीज़ें कर सकते हैं घर में ही। वो आप यहाँ पर मैंने इसका लिंक दे दिया, आप यहाँ जाकर इसको चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट जो है बच्चों की मसाज भी आपको डेली करनी चाहिए सर्दियों के टाइम में। ऐसा नहीं सोचना है कि सर्दियां हैं तो बच्चे की मसाज छोड़ दीजिए, ऐसा नहीं करना है। कभी कभी अगर बहुत ज़्यादा सर्दी है तो आप स्किप कर सकते हैं, वरना आप डेली मसाज कीजिए। और मसाज जो है दिन के टाइम में जब अच्छी धूप हो उस टाइम पे करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब मसाज आपको तभी करनी है जब बच्चे की गर्भनाल निकल गई हो। अगर बच्चा बहुत छोटा है, बच्चे की पहली सर्दी है, अभी बच्चा हुआ है, तो गर्भनाल निकलने के बाद से ही मसाज करना, उससे पहले नहीं करना है।
मसाज के लिए आप जो है बादाम का तेल या फिर जैतून का तेल, ऑलिव ऑयल जो है ये आप यूज़ कर सकते हैं। और कोई भी ऑयल यूज़ करने से पहले पैच टेस्ट करना है कि थोड़ा सा ऑयल बच्चे के स्किन में कान के पीछे या इधर लगा के देखिए, कोई बच्चे को दाने हो रहे हैं, रैशेज हो रहे हैं, इसका मतलब बच्चे को सूट नहीं हो रहा है, तो फिर आप कोई दूसरा ऑयल यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा सरसों का तेल भी आप यूज़ कर सकते हैं, पर जैसे मैंने बोला पैच टेस्ट ज़रूर करें। सरसों का तेल जो है काफ़ी बच्चों को सूट नहीं होता है, पर अगर आपके बच्चे को सूट हो रहा है तो आप उससे मसाज कर सकते हैं सर्दियों में, सर्दियों के लिए भी ये अच्छा ऑयल है। अब किसी बच्चे को अगर ये तीनों ऑयल सूट नहीं कर रहे हैं, कोई भी ऑयल यूज़ कर रहे हैं तो दाने जाते हैं बच्चे को, तो बेस्ट रहेगा कि आप कोकोनट ऑयल जो है ना यूज़ करते हैं वो यूज़ करें। कोई भी ऑयल जो भी यूज़ कर रहे हैं बच्चे की स्किन पे, हल्का सा उसको गुनगुना करने के बाद ही बच्चे की मसाज करें। बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, हल्का सा गुनगुना, तो इससे बच्चे की स्किन में अच्छे से एब्जॉर्ब भी होता है और बच्चे की बॉडी को जो है अच्छी स्ट्रेंथ भी मिलती है। नेक्स्ट, बच्चे को नहलाते वक्त आपको गुनगुने पानी का इस्तेमाल करना है। ज़्यादा गर्म पानी से अगर बच्चे को नहलाते हैं ना तो बच्चे की स्किन क्या होती है, एकदम ड्राई हो जाती है, तो ये हमें नहीं करना है। गुनगुने पानी से नहलाइए और नहलाने के बाद अच्छे मॉइस्चराइज़र का आपको इस्तेमाल करना है ताकि बच्चे की स्किन में किसी भी तरह की ड्राइनेस या खुश्की ना हो। नेक्स्ट, आपको बच्चों को सुबह की जो धूप होती है सात से नौ वाली, उसमें कम से कम पंद्रह मिनट तक लेकर ज़रूर बैठना चाहिए। इससे बच्चे को अच्छा विटामिन डी मिलता है, बच्चे की बोन स्ट्रांग होती है और बच्चे की नींद के लिए भी काफ़ी अच्छा रहता है। नेक्स्ट देखिए, सर्दियों के टाइम में बच्चे को आपको अच्छे से हाइड्रेटेड भी रखना है, तो इसके लिए अगर आपका बच्चा छः महीने से छोटा है तो हर दो घंटे में आपको बच्चे को दूध पिलाना, चाहे आप ब्रेस्ट फीड करा रहे हैं या फिर आप फॉर्मूला मिल्क पिला रहे हैं। बच्चा छः महीने से बड़ा हो गया है तो बच्चे को हर एक से दो घंटे में थोड़ा थोड़ा पानी पिला सकते हैं। पानी आप गुनगुना पानी यूज़ कीजिए, वो भी उबला हुआ पानी आपको यूज़ करना है। नेक्स्ट, बच्चे को जिस जगह पर आप सुलाते हैं उसमें हल्का सा कंबल आप डालिए, पर वो कंबल ज़्यादा चुभने वाला नहीं होना चाहिए। उस कंबल को डालने से होता क्या है कि बच्चे को अच्छी गर्माहट मिलती है। सर्दियों के टाइम में जब बच्चे को अच्छे से गर्माहट मिलती है ना तो बच्चे अच्छे से सोते हैं। अगर बच्चे को ठंड ज़्यादा लग रही होगी या ज़्यादा गर्मी लग रही होगी तो बच्चे क्या है अच्छे से सोते नहीं हैं, फिर वो रोते हैं और हमें समझ में नहीं आता कि बच्चे क्यों रो रहे हैं। ज़्यादा सुबह सुबह जो ठंड होती है उस टाइम पर और जो रात की ठंड होती है इस टाइम पर आपको बाहर ले जाने से बचना चाहिए। जब दिन का टाइम हो, अच्छे से धूप निकली हो, उस टाइम पर ही जब भी कहीं बच्चे को लेके जाना है या फिर आपको कहीं घूमने जाना है, किसी रिलेटिव के जाना है, तो ये टाइम जो है आपको सेलेक्ट करना चाहिए। तो bache ki pahli sardi में इन सारी चीज़ों को ज़रूर ध्यान में रखें ताकि बच्चा हेल्दी रहे, बच्चा बीमार ना पड़े। I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। कोई और सवाल है आपका तो मैं कमेंट बॉक्स में लिखकर आप पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.